मैंने S24 की अनबॉक्सिंग में क्लियर रिकमेंड किया था कि साठ हजार की प्राइस पर अगर S24 कहीं भी मिल रहा है तो बाय कर लो, लेकिन कुछ लोग Exynos 2400 को इस तरीके से शो कर रहे थे कि ये सबसे बेकार प्रोसेसर है और ये 60 से सत्तर हजार की प्राइस डिजर्व ही नहीं करता। बहुत सारे लोगों ने फॉल्स परफॉर्मेंस टेस्ट भी ट्विटर पर पोस्ट किए, जिससे लोगों को ये लगे कि S24 की बैटरी लाइफ एंड परफॉर्मेंस दोनों ही बेकार रहेंगे। मैं इस फोन की बैटरी लाइफ टेस्ट करने के लिए एक अपडेट का वेट कर रही थी, लेकिन वो कल क्लियर हुआ कि फिलहाल कोई अपडेट नहीं आने वाली। तो आज सुबह मैंने फोन को 100% चार्ज किया और जो एक रियल लाइफ यूज होता है फोन का, उस तरीके से इसे टेस्ट किया। यहाँ मैंने वाईफाई बिल्कुल कनेक्ट नहीं किया, फोन को सिर्फ इंडोर में 4G पर और आउटडोर में फुल 5G network पर यूज किया। मैं घर से निकली और 4K 60 FPS video record करना शुरू किए। तो पहला पॉइंट तो ये नोटिस किया कि फोन आउटडोर में भी बिल्कुल गर्म नहीं हो रहा था। साथ ही साथ ये भी देख सकते हो कि इसकी वीडियो क्वालिटी कैसी है। मैंने सारी ही टेस्टिंग नवी मुंबई में की है, जहां आउटडोर टेम्परेचर लगभग 30 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहा होगा और ये आउटडोर में फुल ब्राइटनेस पर भी था। फोन से मैंने बहुत सारे फोटोज भी क्लिक किए और आप फोटोज की क्वालिटी भी चेक कर सकते हो। मुझे पर्सनली S23 के कंपैरिजन में इसके फोटोज ज्यादा नेचुरल लगे और फोटोज में डिटेल भी काफी अच्छी रही। फ्रंट कैमरा से भी 4K 60 FPS video record किया, लगभग तीन घंटे एक पार्क में स्पेंड किए, तो इससे इतना तो आइडिया लग जाएगा कि 5G network पर आउटडोर में अगर 4K video वगैरह रिकॉर्ड करें तो फोन इस टेम्परेचर पर भी हीट नहीं करेगा। यहाँ मेरी उम्मीद से कम बैटरी परसेंटेज डाउन हुआ इतने यूज पर। इसके बाद मॉल में इस पर लगभग आधे घंटे के आसपास मेरे बेटे ने कंटेंट वॉच भी किया और मैंने लगभग 5G पर आधे घंटे तक व्हाट्सएप कॉल भी किया। अभी मैं आपको यूसेस बता रही हूँ कि मैंने यहाँ क्या-क्या यूज किया, क्योंकि इसी से क्लियर आइडिया होगा कि रियल लाइफ में प्रैक्टिकली इस फोन से कितना स्क्रीन ऑन टाइम मिल सकता है। चाहूं तो डायरेक्टली सेटिंग में जाकर बैटरी परसेंटेज दिखा सकती हूँ कि मुझे यहाँ कितना स्क्रीन ऑन टाइम मिला। वैसे मैं दिखा ही देती हूँ क्योंकि एंड में तो ये दिखाना ही है। मुझे इस फोन से टोटल स्क्रीन ऑन टाइम लगभग पौने छह से छह घंटे का मिला और ये मेरी उम्मीद से बहुत ज्यादा है। उम्मीद से बहुत ज्यादा इसलिए है क्योंकि अभी तक सैमसंग ने इसमें एक भी ऑप्टिमाइजेशन का अपडेट नहीं दिया। दूसरा, फोन को ज्यादातर टाइम 5G network पर यूज किया गया और तीसरा पॉइंट, कैमरे को भी अच्छा खासा यूज किया गया। एक और पॉइंट मैंने ऐड करने की कोशिश की कि इस फोन से मैंने लगभग 40 मिनट के लिए बीजीएमआई गेम खेला। कुछ टाइम के लिए मैंने खेला और कुछ टाइम मेरे बेटे ने खेला, लेकिन दोनों ही गेमर नहीं है तो 40 मिनट के बाद ही मैंने बंद कर दिया। और ये 40 मिनट में हमने कई बार गोलियां भी खाई। इसके बाद लगभग दो घंटे की नेटफ्लिक्स पर एक मूवी देखी, वो भी 4G network पर।
मैंने जानबूझकर इसे वाईफाई से कनेक्ट नहीं किया। अगर वाईफाई से कनेक्ट करके यूज करती तो स्क्रीन ऑन टाइम शायद साढ़े छह से सात घंटे के ऊपर भी हो सकता था। जितने लोग फालतू के कमेंट करते हैं कि एक्सिनोस प्रोसेसर बेकार है और S twenty four value for money नहीं है, तो उनको मैं क्लियर कर दूं कि ये फोन साठ हजार की प्राइस पर सबसे अच्छा फोन है आज की डेट में। अस्सी हजार की प्राइस पर ये वैल्यू फॉर मनी नहीं है, क्योंकि वहां फिर एस ट्वेंटी थ्री ज्यादा अच्छी वैल्यू देता है। अब तो वो लोग भी इस फोन की तारीफ कर रहे हैं जो लॉन्च के टाइम पे इसके लिए नेगेटिव बातें कर रहे थे। हो सकता है गर्मियों के टाइम पर ये फोन थोड़ा बहुत हीट करे, क्योंकि कॉम्पैक्ट बॉडी है जो कि खरीदने वालों को अपने माइंड में रखना चाहिए। मेरे हिसाब से ये सिर्फ एक बैटरी टेस्ट नहीं था, बल्कि एक तरीके का इस फोन का फुल रिव्यू टेस्ट था, जहां कैमरा क्वालिटी देखने को मिल गई, प्रॉपर बैटरी यूसेज देखने को मिल गया, गेमिंग पर भी कोई हीटिंग नहीं थी, तो परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइजेशन भी देखने को मिल गया। अभी ये फोन साठ हजार की प्राइस पर ऑफलाइन मार्केट में परचेज किया जा सकता है, अगर आपका कोई जानकार है तो। सिर्फ इसकी बैटरी लाइफ और कैमरा ही इसको वैल्यू फॉर मनी नहीं बनाते, यहाँ बाकी सारे पॉइंट्स भी हैं जो इसे वैल्यू फॉर मनी बनाते हैं। जब इस फोन से नेटफ्लिक्स पर मूवी देखी या फिर यूट्यूब पर 4K HDR videos चलाए तो सैमसंग की 2x dynamic AMOLED display का व्यूइंग एक्सपीरियंस टॉप क्लास था। छोटा सा पंचहोल है तो ये डिस्प्ले को ऑन करके नॉर्मल ही देखें तो इससे बेस्ट डिस्प्ले सैमसंग के अलावा किसी दूसरे फोन में देखने को नहीं मिलेगी, खास करके डिजाइन के पॉइंट से। इसके 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट और वन you आई 6.1 के ऑप्टिमाइजेशन से फोन को यूज करना एंड्रॉइड वर्ल्ड में नेक्स्ट लेवल है। अगर मेरे सामने आईफोन 15 और S24 हो तो मैं यूज करने के लिए S24 को ही सेलेक्ट करूंगी, क्योंकि सबसे ज्यादा फोन को यूज करने के लिए डिस्प्ले ही यूज होती है और सैमसंग के LTPO display के सामने आईफोन 15 बहुत जिटरी लगता है। बैटरी से ही रिलेटेड एक और पॉइंट था इसका चार्जिंग टाइम। फोन को किसी भी 25 वॉट के अडेप्टर से चार्ज करने में लगभग एक घंटे का टाइम लगता है। इसमें वायरलेस चार्जिंग का भी फीचर है जो कि मैंने अभी तक यूज नहीं किया। साथ में रिवर्स वायरलेस चार्जिंग भी है, इमरजेंसी में कोई बर्ड्स या दूसरा फोन चार्ज करने के लिए, और ये फीचर भी मैंने अभी तक यूज नहीं किया। कुछ लोगों ने ये भी शो करने की कोशिश की है कि सैमसंग ने S24 की प्राइस बढ़ा दी है, लेकिन ऐसा नहीं है। सैमसंग ने सेम प्राइस रखी है जो S23 की थी। वहाँ पिचहत्तर हजार में वन ट्वेंटी एट जीबी का स्टोरेज था जो कि UFS 3.1 था और two fifty six GB UFS 4.0 अस्सी हजार का ही था, तो वही UFS 4.0 वाला टू फिफ्टी सिक्स जीबी अस्सी हजार रुपए का है। फोन की बिल्ड क्वालिटी S23 जैसी ही है, क्योंकि यहाँ दोनों साइड में वही कॉर्निंग ग्लास विक्टस यूज किया गया है, लेकिन फ्रेम पहले से अपग्रेडेड एल्यूमिनियम का है। शुरुआत में मुझे ये डिजाइन S23 के कंपैरिजन में उतनी अच्छी नहीं लग रही थी, लेकिन आज इसे जब आउटडोर में अच्छे से यूज किया तो ये डिजाइन भी अच्छी लगी और प्रीमियम भी। S23 के बेजल्स उतने ज्यादा नहीं थे, लेकिन अब बेजल्स ना के बराबर है तो ये एक डिजाइन अपग्रेड ही समझा जाए। यहाँ USB टाइप 3.2 है, जिसकी सैमसंग को अलग से मार्केटिंग नहीं करनी पड़ रही, जो कि एक ब्रांड ने बहुत अच्छे से की है। किसी भी फोन को अपग्रेड सिर्फ हार्डवेयर के बेस पर नहीं बोल सकते, जब तक कि फोन के सॉफ्टवेयर में कुछ भी नए फीचर ऐड ना हुए हो और ऑप्टिमाइजेशन भी नहीं किया गया हो। तो यहाँ वन you आई 6.1 6.0 के कंपैरिजन में बहुत ज्यादा ऑप्टिमाइज्ड है। जो एनिमेशन 6.0 में दिखाई देते थे उससे ज्यादा स्मूथ 6.1 में है। और वैसे ये अपडेट तो S23 को भी एक दो महीने में मिल ही जाएगा। सैमसंग ने एआई फीचर को ज्यादा इंपॉर्टेंस दी है इस बार। मुझे पर्सनली एआई वॉलपेपर जनरेट करना और सर्कल टू सर्च करना ज्यादा अच्छे लगे। अब हम एआई फीचर की हेल्प से खुद से अपना वॉलपेपर जनरेट कर सकते हैं। जैसे यहाँ ये कुछ ऑप्शंस मिल जाते हैं, इसमें हम लैंप की जगह पे बोर्ड कर सकते हैं, फ्लावर्स की जगह पर कॉटन कर सकते हैं और पिंक पर्पल की जगह पर कोई दूसरा कलर दे सकते हैं। फिर से इस तरह से जनरेट करके हमारा एक बहुत अच्छा वॉलपेपर जनरेट हो जाएगा। यहाँ हमें कुछ ऑप्शंस भी मिलेंगे जो हमें चाहे हम उसे लगा सकते हैं। सर्कल टू सर्च फीचर बहुत यूजफुल है डेली लाइफ में। बहुत बार ऐसी सिचुएशन होती है कि हम किसी प्रोडक्ट की डिटेल चाहिए तो सीधे सर्कल थ्रू सर्च करो तो हमें सारे डिटेल्स मिल जाएंगे, खासकर तब जब हमें उसके बारे में कुछ नहीं पता, सिर्फ साइन या इमेज ही होती है हमारे पास। एक पॉइंट और ऐड करना बहुत जरूरी है कि कुछ लोगों ने ये कमेंट भी किए थे कि Exynos 2400 दो साल बाद ही हैंग करने लगेगा। तो यहाँ भी मैं ओपनली बोल रही हूँ कि ये प्रोसेसर नेक्स्ट चार से पांच साल तक बहुत अच्छे से काम करेगा। अब इसके ऊपर भी हो सकता है ये कमेंट किया जाए कि ये वीडियो सैमसंग ने स्पॉन्सर किया है, तो सैमसंग ने स्पॉन्सर तो नहीं किया, बट ये पढ़कर अच्छा लगता है कि लोगों को मेरे वीडियो में इतनी एनर्जी तो दिखाई देती है कि उनको आईफोन 15 वाला वीडियो एप्पल के द्वारा स्पॉन्सर लगता है, पिक्सल 7 एंड 8 के वीडियोस गूगल के द्वारा स्पॉन्सर लगते हैं और सैमसंग के वीडियो सैमसंग के द्वारा स्पॉन्सर लगते हैं। बाकी वन प्लस ट्वेल्व का वीडियो भी जल्दी आएगा, अब उस पर देखना है कि वो किसके द्वारा स्पॉन्सर लगेगा। और जो लोग मुझे अभी तक सपोर्ट करते आए हैं वो ऐसे ही अपना सपोर्ट बनाए रखें, जिससे इस चैनल को आगे बढ़ने में हेल्प मिलती रहे। अब भी अगर इस फोन से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you and take care.